क्या आपके मोबाइल में बार बार ऐड आ जाती है? आप मोबाइल के अंदर कोई भी ऐप यूज़ करते हैं तो फुल डिस्प्ले ऐड आ जाती है। ऐड से आप बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं तो ये वीडियो आप पूरा देखना। इस वीडियो में मैं आपको चार पांच सेटिंग्स बताऊंगा जिसकी मदद से आपके मोबाइल पर आने वाली सभी एड्स बंद हो जाएगी। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में आना है। इसके बाद आपको सेटिंग में नीचे गूगल सेटिंग को ढूंढना है। आपको गूगल सेटिंग मिल जाएगी, इसे ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर सेटिंग मिलेगी एड्स, ये सेटिंग को ओपन करना है। अब यहाँ पर आपको पहले नंबर पर एक सेटिंग मिलेगी एड प्राइवेसी, इसे आपको ओपन करना है। यहाँ पर तीन सेटिंग मिलेगी, इन तीनों ही सेटिंग को आपको ऑफ कर देना है। ये सेटिंग ऑफ है पहले से, इसके बाद बैक आना है। अब यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी डिलीट एडवर्टाइजिंग आईडी, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको डिलीट पर क्लिक करके इसे डिलीट कर देना है। इसके बाद बैक आना है, बैक आना है। अब यहाँ पर सेटिंग में आप देखेंगे तो आपको ऐप्स सेटिंग मिलेगी। ऐप्स सेटिंग को ओपन करना है। यहाँ पर आपके मोबाइल की सभी ऐप्स आपको दिखाई देगी। अगर नहीं दिखाई देती है तो ऊपर एक ऑप्शन मिलेगा ऐप मैनेजमेंट या मैनेज ऐप या ऐप लिस्ट, तीनों में से एक सेटिंग आपको यहाँ पर मिलेगी, इसे आपको ओपन करना है तो आपके मोबाइल की सभी ऐप्स यहाँ पर आ जाएगी। अब आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में नोटिफिकेशन पैनल को ओपन करके डार्क थीम को ऑन कर लेना है। डार्क थीम को ऑन करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऐप ढूंढना है जो आपने जाने अनजाने में गलती से डाउनलोड कर लिया है। एक हिडन मालवेयर ऐप आपके फोन में डाउनलोड हो गई है जो आपको बार-बार डिस्प्ले पर ऐड दिखा रही है। अगर आप ऐप ड्रॉ में आएंगे तो यहाँ पर आपको ऐप दिखाई नहीं देगा। ये ऐप दोस्तों आपको यहाँ पर सेटिंग में ही मिलेगा। यहाँ पर आप सेटिंग में आएंगे तो ऐप की पहचान कैसे होगी वो मैं आपको बता देता हूं। ऐप का दोस्तों नाम नहीं होगा और लोगो भी नहीं होगा, व्हाइट कलर का लोगो होगा। जी हाँ दोस्तों, जिस तरह से एयरटेल का नाम लिखा है और रेड कलर का लोगो है, तो यहां पर नाम नहीं लिखा होगा और जो लोगो है वो व्हाइट कलर का होगा। जब आप डार्क थीम अप्लाई करेंगे तो आपको व्हाइट कलर का लोगो दिखाई देगा। बस ऐप पर आपको क्लिक करना है और ऐप को यहां से आपको डिलीट कर देना है। ये ऐप डिलीट हो जाएगा तो फिर आपके मोबाइल में ऐड आना बंद हो जाएगी। इसके बाद यहां से आपको बैक आ जाना है। अब यहां पर सेटिंग्स में आपको ऊपर आना है। डार्क थीम को हम ऑफ कर देते हैं। अब यहां पर दोस्तों आप ऊपर में देखेंगे तो आपको एक सेटिंग मिलेगी, connection and sharing. Connection setting को ओपन करना है। अब यहां पर आपको सेटिंग मिलेगी प्राइवेट डीएनएस, आपको इसे ओपन करना है। अब यहां पर आप देखेंगे ये ऑफ या ऑटो पर सेट होगा, दोनों में से एक सेटिंग पर सेट होगा। आपको नीचे में सेटिंग मिलेगी स्पेसिफाइड डीएनएस, इस पर आपको सेट करना है। नीचे आपको डीएनएस एड्रेस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और आपको यहां पर ये वाला एड्रेस ऐड कर देना है, D N S dot AdGuard dot com. आपको स्क्रीन पर भी नजर आ रहा होगा। सेम आपको यहां पर टाइप करना है और सेव कर देना है। सेव करने के बाद आपको बैक आना है, बैक आ जाना है, सेटिंग को बंद कर देना है। अब आपको अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है।
क्रोम ब्राउजर को ओपन करने के बाद थ्री डॉट पर क्लिक करना है, सेटिंग्स में आना है, यहाँ पर आपको नीचे आना है, साइट सेटिंग्स पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी नोटिफिकेशंस, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर अगर आपको कोई साइट दिखाई देती है तो इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन सेटिंग को बंद कर देना है। इसके बाद यहाँ से भी आपको नोटिफिकेशन सेटिंग को बंद कर देना है। इसके बाद बैक आना है। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है, नीचे आना है तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी पॉपअप्स एंड रीडायरेक्ट, ये सेटिंग को ओपन करना है और आपको इसे भी यहाँ से ऑफ कर देना है। इसके बाद बैक आना है और नीचे में आपको यहाँ पर एक सेटिंग मिलेगी इंट्रेसिव एड्स, इसे आपको ओपन करना है, इसे भी ऑफ करना है। इसके बाद आपको एक बार अपने मोबाइल को स्विच ऑफ करना है, फिर स्विच ऑन करना है। इसके बाद आप देखेंगे आपके मोबाइल डिस्प्ले पर कोई भी ऐड नहीं आएगी, ऐड आना बंद हो जाएगी।